question यह question देख के तो बहुत ही tough लग रहा है बट हम इसको देखेंगे यह उतना tough नहीं है ठीक है यह देखने से अपने को नजरिया आ जाता है कि यार यार यह क्या आ गया ठीक है यह तो मेरे को पता नहीं है तो मैंने देखा नहीं यह question frequencies के उपर बात कर रहा है data के उपर बात कर रहा है तो इधर क्या दिया है for some data x1, x2, xn with respective frequencies f1, f2, fn the value of summation 1 to nfi whole into xi minus x bar is equal to हमको ऐसे पूछा है तो इसमें से पूछा है कि answer क्या होगा nx bar होगा 1 होगा summation fi होगा 0 होगा तो देखिए यहाँ पे हमको hint कहां से लेना है यहाँ पे एक दियावाए x bar क्या दियावाए x bar यहाँ से हमको hint लेना है और x bar क्या है mean x bar क्या है mean तो हमारा mean का formula क्या होता है mean का formula होता है summation i is equal to 1 to n summation i is equal to 1 to n fi xi divided by summation i is equal to 1 to n fi यह हमारा होता है mean का formula अब देखो इसने कुछ इस तरीके से मांगा है इस तरीके से किया है तो हम अगर इसको थोड़ा से देखेंगे तो क्या है summation fi किसके साथ multiply है x i के साथ तो वो तो हमारा इधर आ रहा है ठीके ना summation i is equal to 1 to n fi into xi वो हमारा इधर आ रहा है और इधर देखो summation i is equal to 1 to n fi जब second term से multiply होगा तो x bar के साथ आ रहा है तो अगर मैं इसको cross multiply कर देता हूँ इसको अगर मैं cross multiply कर देता हूँ तो मेरे को यह वाला term आ सकता है तो यह कितना हो जाएगा x bar किसके साथ multiply है summation i is equal to 1 fi के साथ जो की इधर है तो मैं cross multiplication कर रहा हूँ तो कितना हो जाएगा x bar into summation i is equal to 1 to n f of i is equal to कितना हो गया summation i is equal to 1 to n fi xi अब देखो यहाँ पर xi है और यहाँ पर x bar है और x bar क्या है x i से minus हुआ है तो हम क्या करेंगे इसको इस तरफ लेके जाएंगे तब जाके x bar x i से x bar minus होगा तो हम उस तरफ लेके चलते हैं तो कितना हो जाएगा देखो यह जब उधर जाएगा तो यह हो गया summation i is equal to 1 to n fi x i minus x bar summation i is equal to 1 to n f of i is equal to कितना हो गया 0 क्योंकि यह इधर चला गया यह वाला इधर चला गया तो क्या हो गया 0 हो गया now look अभी हम क्या करेंगे common क्या लाया है summation f i common लाया तो summation f i यहाँ से और यहाँ से निकाल लेंगे तो कितना हो जाएगा summation 1 to n f of i कॉमन लाया तो इसके पास क्या बचा x of i और यह तो बाहर चला गया तो इसके पास क्या बचा x bar उके तो यह कितना हो गया? 0. तो मेरा यह answer आ गया. Summation f of y whole into xi minus x bar is equal to 0. So we get the answer as option number d. Now moving on to the next question.